कि सब्सक्राइब करें मेरे यूटीब चैनल उत्राखंट बड़ सुरुद्धरपुर को और पासी आई बेल आइकन को बजाना ना बूले आपका अपने चैनल उत्राखंट बड़ सुरुद्धरपुर में तो आज की हमारी वीडियो का टॉबिक है वाइल राइस देने के फा तो आप देख सकते हो मेरे बर्ट सिस्टेम भूग है मैंने रात में दाना निकाल लिया था तो आप में सुगए ने प्रोवाइट करने जा रहा था चावल तो मैंने सोचा कि एक वीडियो बना लूँ आपके साथ में जिन भाईयों ने अगर नहीं देखिए वीडियो तो सिस्टेम सब ये भूंके हैं तो मैं बताउँ आपको इसके वैनिफित बताउं उगा वाई कि जा लगे तो में जाव दिखाता हूं आपको कैसे आपको देने हैं अपने बजी से राट को तो ये चावल रख वेए ये रार्च बनायते हैं चावल हम ने फिरीज में रख दि यह सोफने से खराब नहीं होते हैं तो अब मेरे पाणी में डाल दूंगा थोड़ा मियों यांग फंड जब ज़ादा हो रहा है तो पानी में Dal के आप थोड़ जKY रख सकते हैं ताक कि बुस्ट हम ठंडे हो रहाएं भी थानी का छाबब या यह पहुँद हूं बनाओके दोगे तो चिपकेंगे इनके पैरो रोब है तो मैंने ये डाल के भिला ले रहा हूंने और पानी निकाल दूँगा इसका निचोड़ दूगा पानी में और दो पेर मेरे पास यह हैं यह मैंने अलग सेपरेट में कर लिये हैं क्योंकि इसके पर नहीं है एक के फिमे बरतन के पर यह मैंडियों जांने तो मारा याध को सब्सक्राइब है तो ढ़ पर आ नहीं हो गया है तो यह मैंने इपने बरतन में चाफ़ा बसकी बरतन के नहीं किंजिकर को दो नोर्मल होती है और जब आपके घर पे चिक्स निकले वह हो तो आप दे सकते हैं अपने बजी स्पारट को यूदि इसके बच्चों की हैल्थ में ग्रोध जल्दी होती है चावर हजम जल्दी हो आता है तो इसकी ग्रोध बढ़िया होती है बच्चों का साइट देखना आप अब जाए चावल खिलाओं आप अपने ब्रीडिंग सीजिन में चावल खिलाओं आप हफ्टे में एक बार और जब आपके रवेच निकल जाए तो आप हफ्टे में दो आर भी खिला सकते हो चावल और बहुत नरम तूट है यह बहुत जल्दी मतलब बजी स्परेट खाते और इसमें खिला देते हैं ले आगे उन्हें गलाना नहीं पढ़ता है अब पोटे में इस दाने वाने जो होते हैं दाना गलाना पढ़ता है अगर दाना खिलाते हैं अपने बच्चों को पहले खाते हैं और फिर उसके बाद गलाते हैं पोटे में फिर उसके बाद खिलाते तो इसे तो आपने खाया और जाके बच्चों खिला दिया और इसके बच्चों ग्रोध बहुत चल दी होती है और साइज में भी बढ़िया होता है तो बहुत ही बढ़िया सौक्षूट है आप देखें अपने बजी स्परट को तो बहुत फाइदा होगा तो चलते हैं फिर तो सब लोगो गुड मॉनिंग बोलना ये बोलो गुड मॉनिंग नमस्ते लाइक करना है और मेरी वीडियो क्यासी लगी आपको बताना कमेंट करके यह देखो यह और बहुत से लोग पूछते हैं कलोणी के वारे मेरी में कलोणी दी बनाता हूंगा पूरी तो यह कलोणी है हमारी इसका साइज है 6 फेट उची है और पांच फेट साढ़े चार फेट लंबाई है इसकी साढ़े तीन फेट चोड़ाई है देख सकते हैं यह मैंने अपने आप बनाई है कलोणी आप भी बना सकते हैं कुछ ज्यादा बड़ी बात नहीं है बनाना यह देखो इसका साइज पूरा यह नीचे से लेकर उपर तक तो ठीक है भाई लोगो कैसी लगी कलोणी बताना आप लोग एक एक करके सब उतर के आन तो आप अपने बजी स्पैरट को दे सकते हैं वह बहुत सौक से खाते हैं बजी स्पैरट को बहुत अच्छा लगता है यह चावल यह पिंजे में रख रखे हैं मैं देखो यह भी सब खाने लगे हैं कितने मजे से खा रहे हैं यह देख सकते हैं यह बहुत चाव से खाते ह तो आप दें वाइल राइस को और वाइल राइस खाने के फायदे भी बहुत बेनेफिट होते हैं इसमें और बहुत चल्दी फीट पाते हैं वाइल राइस देने से